नमस्कार दोस्तों, तो चलिए आज बनाते हैं baigan ka bharta. वैसे आपने बहुत बार बनाया होगा, लेकिन इसमें मैं आपको बहुत सारे टिप्स भी दूंगी और ट्रिक भी बताऊंगी। तो कुछ ऐसे बैंगन लेना है। बैंगन को हमें सबसे पहले तेल लगाना है। अब आप कहेंगे तेल लगाने से क्या होता है? तो तेल लगाने से हमारे बैंगन बहुत जल्दी सिक जाते हैं और पक भी जाते हैं, और इसका जो छिलका हमको उतारना रहता है ना, तो वो बहुत आसानी से निकल जाता है। इसीलिए हमें तेल लगाने की ज़रूरत होती है। अब हमारे पास चूल्हा तो नहीं है, तो हम इसे गैस पर ही भुनेंगे। तो गैस पर कैसे भुनना है वो भी आपको बताते हैं, चलिए। तो देखिए इस तरह से मैंने गैस पर, अब छोटे बैंगन हैं तो मैंने दो दो करके रख लिए हैं। अब मेरे पास कुल पाँच बैंगन हैं, तो इसलिए मैंने इन्हें दो दो करके मैं भून लूँगी। तो अगर आपको, आपके अगर बड़े बैंगन हो तो आप एक एक करके भुनिए, लेकिन उसको भुनने का भी एक तरीका होता है। जैसे मैं भुन रही हूँ ना, इस तरह से अगर सब इनको अलट पलट करके ऐसे ही लगातार भुनेंगे, इनको छोड़कर कहीं नहीं जाना है। ऐसे ही हमें लगातार उनको अलट पलट करके उठा उठा करके अलग अलग आजू बाजू ऐसा मतलब ऊपर नीचे उनको पूरा तरह से सेकना है। ऐसा नहीं कि हमने उन्हें रख दिया और फिर थोड़ी देर बाद आके चेक कर रहे हैं, तो उससे पता है क्या होगा, एक तरफ से तो वो जल जाएंगे और पकेंगे भी नहीं, और आपको भूनने में बड़ी परेशानी होगी। क्यों? क्योंकि अगर एक तरफ से वो सीख रहे हैं, जल रहे हैं, तो एक तरफ से उनका भाग निकल कर गिर सकता है, जिससे हमें पूरा बैंगन सेकने में बहुत कठिनाई आएगी, या यूँ कह सकते हैं कि हम पूरा बैंगन सेक ही नहीं पाएंगे। तो इसीलिए हमें इसको ऐसे ही अलट पलट कर करके आगे पीछे से, और जो डंडे का भाग होता है ना, कई बार वो हमारा कच्चा रह जाता है। वो इसी कारण से रहता है कि हम आगे आगे का भाग ही सेकते हैं और पीछे का भाग नहीं सेकते हैं। तो उतना भाग फिर हमको कट करके फेंक देना पड़ता है, यानी हमारा उतना भरता वेस्ट चला जाता है। जो कि वैसा ना हो और हम अपने बैंगन में से पूरा पूरा फ़ायदा लें बैंगन भरता लेकर बनाने के लिए, तो उसके लिए हमें उसको अच्छे से भुनना पड़ेगा। तो इसको आप जैसे मैं भुन रही हूँ ना, बिल्कुल इसी तरह से भुनिए। अब आपको भुनने का तरीका, ये भुनने के बाद कैसे पता चलेगा कि ये हमारा पक गया है, तो इस तरह से मैंने एक चाकू यानी एक नाइफ़ लिया है, तो आप उसको उसके अंदर इस तरह से थोड़ा सा प्रेस करते हुए दबा कर देखिए। देखिए इसमें नहीं जा रहा है, यानी ये अभी कच्चे हैं और ये वाले हमारे पक गए हैं। तो अब हम इन्हें इसी तरह से चेक करके निकाल लेंगे।
अब सभी बैंगनों को हम इसी तरह से भून लेंगे। तो ये आपको मिल गई ना टिप नंबर वन। तो देखिए, अब आगे का प्रोसेस। अब इस, अब जो छिलका हमें निकालना है, उसके लिए हमें क्या करना है, एक पहले बर्तन में ठंडा पानी ले लीजिए, ताकि अगर गर्म हो या ठंडे हो उससे कोई ये नहीं, लेकिन जो छिलका हमें उतारना होता है ना तो वो आसानी से निकल जाए और हमारे हाथों में भी बिल्कुल जल्दी से निकल जाए। तो उसके लिए हमें ऐसे हाथों में पानी को, पानी के अंदर अपने हाथ को डिप करते हुए फिर छिलका उतारेंगे तो छिलके भी आसानी से उतर जाएंगे और हमारे हाथ को भी ज़्यादा परेशानी नहीं होगी। तो मिल गई ना आपको टिप नंबर दो। तो इसी तरह से आगे के हम बैंगन को भी इसी तरह से छीलेंगे। और देखिए, आपको लग रहा होगा कि मैं एक हाथ से कर रही हूँ, क्योंकि मैं एक हाथ से मोबाइल पकड़ी हूँ। आपके लिए जो वीडियो बना रही हूँ मैं मोबाइल से बना रही हूँ, तो इसीलिए मैं एक हाथ से कर रही हूँ। आप दोनों हाथों से फटाफट से कर लीजिए, घर में कोई हो तो उनकी मदद ले सकते हैं, नहीं तो ये हो जाता है बड़े आसानी से। तो बस इसी तरह से कीजिए और इन छिलकों को उतार करके और जो काला काला रहता है ना उसको अच्छे से देख करके निकाल लीजिए। और ये जो देखिए हमारा जो पिछला हिस्सा है ना कितने आसानी से पक गया है, कि जैसे हम उसको निकाल रहे थे बड़े आसानी से निकल गया। वो इसी कारण है ताकि हमने हमारे बैंगन अच्छे से भुने हैं। अब इनको भी हम एक अलग बर्तन में इसी तरह से निकाल लेंगे। और अब इस बैंगन को हमें चेक करते हुए ही एक साथ मिलाना है। अब चेक कैसे करना है तो इसको हम देखिए चाकू की सहायता से इस तरह से कट करेंगे या चम्मच ले लीजिए, चम्मच से इस तरह से इसको चेक करना है कि कहीं अंदर ख़राब ना हो, कोई कीड़ा ना हो, उसे देखकर ही आप फिर अच्छे से मिलाइए। तो देखिए इसमें कुछ भी नहीं है। इसी तरह से चेक करते हुए एक एक बैंगन को हम एक साथ मिलाएंगे। तो इसी तरह से सावधानी से कीजिएगा, क्योंकि अभी देखिए हमारे बैंगन गर्म भी है और थोड़े बहुत ठंडे भी होने लगे हैं। तो देखिए इसी तरह से हम हर बैंगन का छिलका निकाल करके और उनको इसी तरह से देख देख के एक साथ मिलाएंगे, ताकि बाद में हम जब इनको मैश करें तो उसके अंदर कोई कीड़ा ना रहे या कोई ख़राब बैंगन ना उसके अंदर आ जाए। अगर ख़राब है तो उसका उतना हिस्सा आप निकाल कर फेंक सकते हैं, या आप चाहे तो पूरा बैंगन ही अलग कर सकते हैं। तो देखिए हमने दूसरा भी कितने जल्दी से निकाल लिया और इसे भी हम वैसे ही चेक करेंगे, ताकि अगर कुछ खराबी हो तो उसे हम आसानी से बाहर निकाल दें। तो ये वाला बैंगन भी मैं देखिए चेक कर रही हूँ। तो बिल्कुल इसी तरह से आप भी चेक कर कर के डालिएगा।
अब हम इन्हें चेक करके डाल लेंगे। अब इसके लिए हम तैयार करेंगे मसाला, वो बहुत आसान है। तो इस तरह से कुछ हरी मिर्च ले लीजिए और उनको भून लीजिए और थोड़ा सा लहसुन, थोड़ा सा अदरक और थोड़ा सा करी पत्ता, बस। और थोड़ा सा हरा धनिया हो तो आप इसके अंदर मिलाकर उसको पीस लीजिए कुछ इस तरह से। हमें पानी डालकर नहीं पीसना है, बस इसी तरह से इसे सूखा ही हमें पीस लेना है। और अब उसमें हम भरते में डालने के लिए मूंगफली के दाने यानी सेंगदाने लेंगे। तो सबसे पहले कढ़ाई में हम तेल डालेंगे। इसमें तेल कुछ ज़्यादा क्वांटिटी में लगता है तो थोड़ा ज़्यादा मात्रा में डालिए। उसमें हम थोड़े से राई के दाने, थोड़ा सा जीरा, अब हम डालेंगे मूंगफली के दाने। पहले इसमें हम थोड़ा सा हींग डाल लेते हैं और अब डालेंगे मूंगफली के दाने। अब इसको हम अच्छे से चलाएंगे, यानी जब तक मूंगफली के दानों में तड़-तड़ की आवाज़ नहीं आती ना, तब तक इसको हम तेल के अंदर दो मिनट तक चला लेंगे। और उसके बाद फिर हम इसमें अब जो मसाला पीसा है ना, उसे हम इसी मसाले में डाल लेंगे और अच्छे से भुनेंगे, ज़्यादा भी नहीं, सिर्फ दो मिनट के लिए। तो हम उसको अच्छे से चलाएंगे, भून लेंगे तेल के अंदर। आप इसी तेल में हरा धनिया को कट करके बारीक डाल सकते हैं, बहुत अच्छा स्वाद आता है। अब उसमें मिलाएंगे हम नमक। नमक अपने स्वादानुसार आप मिला लीजिए। तो मैंने ले लिया है, मैंने एक चम्मच ले लिया है। अब उसको मिलाने के बाद अब हम इसके अंदर जो हमने बैंगन लिए हैं ना, उसको हमें अच्छे से पहले मैश करना है। तो देखिए इस तरह से मैश कर लीजिए, या तो आप किसी कटोरी की सहायता से या फिर मैशर से या किसी भी चीज़ से थोड़े ऐसा मैश कर लीजिए। अब हम इसे इस तड़के में या इस मसाले में हम इसे मिलाएंगे, बिल्कुल इसी तरह से जैसे मैं कर रही हूँ ना, ऐसे ही। अब इसको बस हल्के हाथों से मिलाना है, अच्छे से उसको चलाएंगे तो बहुत आसानी से बन जाता है। बस कुछ ध्यान देना पड़ता है कुछ बातों पे, तो उसी तरह से आप भी किया। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर करना ना भूलिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, ताकि आपको ऐसे ही ट्रिक्स वाली, अच्छी अच्छी टिप्स वाली और बहुत ही आसान तरीके की हर रेसिपी आपको मिलती रहे। तो देखिए अब हमारा भरता भी बनकर तैयार हो रहा है। अब इसे हमें कुछ देर के लिए ढककर पकाना है, एक दो मिनट के लिए, बस थोड़ी देर। वैसे तो सब चीज़ें हमारी पक चुकी है, लेकिन फिर भी थोड़ी देर के लिए, एक दो मिनट के लिए हमें इसे ढककर पका लेंगे। तो इस तरह से आप भी ढककर पकाइए। और अब हम लास्ट में डालने वाले हैं हरा धनिया। हरे धनिया को बहुत सारा डालिए। कुछ लोग इसके अंदर प्याज टमाटर भी मिलाते हैं। अगर आपको पसंद हो तो आप प्याज और टमाटर कट करके बारीक वो भी मिला सकते हैं।
अब देखिए, और हरा धनिया तो खूब सारा डालना है, इसका बहुत अच्छे से स्वाद आता है इसके अंदर, उसी से ये भरता बहुत अच्छा लगता है। वैसे ना हो तो कोई बात नहीं, हम बिना हरे धनिया के भी बना सकते हैं, लेकिन है तो बिल्कुल डालिए। और देखिए कितना मस्त हमारा baigan ka bharta बन कर के तैयार है। तो आप भी इसी तरह से बनाइए। अब मैं इसे सर्व कर लेती हूँ। तो मैंने इसे ज्वार की रोटी के साथ सर्व किया है। आप चाहे तो पूरी के साथ, अपनी गेहूं की रोटी के साथ इसको सर्व कीजिए और खाइए। और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए कि आपको ये baigan ka bharta पसंद आया ना, बहुत ही आसान तरीके का। तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। और आप भी इसी तरह से baigan ka bharta बनाइए और इन्जॉय कीजिए, खाइए और मस्त रहिए। और ऐसे ही आसान तरीके की रेसिपी देखते रहिए।